सपनों को साकार करने के सबसे जरूरी नियम आईए जानते हैं सपनों को साकार करने के सबसे जरूरी नियम सपना देखने और उसके पूरा होने के बीच का जो सफर होता है वो अगर कोशिशों से भरा होता है तो सपने भी सच हो जाते हैं लेकिन अगर इस सफर में केवल सपने ही हो, उन्हें पूरा करने की कोशिशे ना हो तो ये सपने सिर्फ सपने बन कर ही रह जाते हैं। सपनों को साकार करने के लिए पक्के इरादे और खुद पर यकीन की जरूरत होती है, इसके अलावा विप्रीत हालातों में भी सयम बनाए रखने वालों के सपने जरूर पूरे होते हैं। आप भी अपने सपनों को साकार होता हुआ देखना चाहते हैं ना। तो चलिए आज बात करते हैं उन प्रयासों की जिन्हें अपना कर आप भी अपने सपने साकार कर पाएंगे। सपनों को साकार करने के सबसे जरूरी नियम, अपने सपने को पहचानिये, अक्सर सफल नहीं हुपाने के पीछे सबसे बड़ा कारन होता है मनचाहा काम न करना, ऐसे में कोई भी लक्षे निर्धारित करने से पहले आप ये तै करे कि आपका सपना है किया, आप क्या बनना चा में आपको जो चीज या काम नजर आए, वही आपका सपना है अपने सपने को अच्छे से पहचानिये क्योंकि अगर आपने इसे सही पहचान लिया तो आपको उपता सूरज बनने में देर नहीं लगेगी, लेकिन अगर आप अपने सपने की सही पहचान नहीं कर पाएं तो डूपते सूरज जैसी स्थिती भी बन सकती है खुद पर यकीन बनाए रखिए सपने को पहचान लेने के बाद सफल हुने का आधा रास्ता तो आप तैकर ही चुके हैं अब आपको अपने आप पर यकीन बनाए रखना होगा सपनों को साकार रूप लेने तक आपको बहुत से मुश्किल हालातों का सामना करना पर सकता है ऐसे में अपने आत्म विश्वास को डिगने मत दीजिए और खुद से कहते रहिए कि आप ये कर सकते हैं प्लानिंग बनाए बिना प्लानिंग के किया गया छोटे से छोटा काम भी विगर जाता है तो सपनों को साकार होने के लिए तो प्लानिंग करना बहुत जरूरी हुआना अपने टारगेट को एकदम क्लियर रखिए और छोटे छोटे स्टेप्स लेते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ते रहिए सही प्लानिंग ही आपको भटकाव से बचाएगी और बहुत कम समय में ही आपको मन्जिल तक भी पनुचा देगी सयम बरतना होगा कभी कभी हर मुकाम जल्दी हासिल करने की हर बड़ी में हम सयम खो देते हैं जिसके कारण अब तक किये गए सारे प्रयास भी विफल हो जाते हैं जल्दबाजी में गलत निर्नाई लेने और धैर्यक होने से सिर्फ नुकसान हो सकता है फाइदा नहीं इसलिए हर हाल में अपने आपको सयमित रखिए क्योंकि सपनों की राह में चुनोतियां तो बहुत आती है लेकिन जीता वही है जिसमें सयम हो प्रयरना लेते रहिए सपना चाहे छोटा हो या बहुत बड़ा उसे पूरा करने के लिए प्रेरना का होना बहुत जरूरी होता है ऐसे में आप अपने आसपास ऐसा माहौल बनाएए जो आपको लगातार प्रेरित करता रहे इसके लिए आप प्रेरनादायक किताबे पढ़िए या सफल और महान लोगों की जीवनी पढ़िए देखिए ऐसा करने से आप हर समय प्रेरित महसूस करेंगे और अपने प्रयासों को फुर्ती और उर्जा के साथ हंजाम तक पनुचा सकेंगे सोच को सही दिशा दीजिए सपनों को साकार करने की राह पर चलते चलते आपको ऐसे हालातों का सामना करना पर सकता है जो आपको निराज भी कर सकते हैं या सिर्फ एक अफसोस बनकर रह जाएगा इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखिए गलतियों को दोहराने से बचीए सपनों की मनजिल पाने के इस सफर में कई बार गलतियां होनगी उनसे डरिये मत लेकिन उन्हें दोहराने से डरिये गल्ती होना स्वाभाविक है लेकिन बार बार एक गल्ती को दोहरा कर आप खुद ही अपनी राह में बाधा खड़ी कर देंगे इसलिए अपनी हर गल्ती से सीख लेते हुए आगे बढ़िये अनुशासन को अपनाईए जब किसी काम को करते समय लंबा समय लग जाता है तो अक्सर यही होता है कि हम अपनी आदतों से मजबूर होकर अनुशासन कर रास्ता छोड़ देते हैं और बहाने बनाना काम से जी चुराना शुरू कर देते हैं और हमारी ये बुरी आदतें कब हमारे सपने से हमें दूर कर देती हैं इसका अंदाजा हम लगा भी नहीं पाते इसलिए सपनों को साकार करने का फैसला जिस दिन करें उस दिन से अनुशासन को तब तक बनाए रखे जब तक आप अपने सपने को साकार रूप न दे दें आज तक हम ये मानते आये हैं कि सपने देखना बहुत आसान होता है लेकिन यकीन मानिए इन सपनों को साकार करना भी उतना ही आसान होता है जितना सपनों को देखना बस कुछ शोटे छोटे प्रयास और थोड़ा साहस मिला दिया जाए तो सपने बड़ी आसानी से पूरे होने लगते हैं इसलिए अभी इसी समय से अपने सपनों की राह पर निकल जाएए और अपने नजरीये में इन सारी बातों को शामिल कर लीजिए फिर देखिएगा वो दिन भी बहुत जल्दा जाएगा जब आप भी किसी की प्रेरना बन जाएंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे आपके लिए भी कोई सफल और महान शक्स प्रेरना बना था उमीद है डीकेम कामरा पर सपनों को साकार करने के सबसे जरूरी नियम की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके लिए फायदेमंद भी साबित होगी